Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं रामकुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत बड़ी न्यूज़ बन के आ रही है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। बिहार कोऑपरेटिव बैंक ने आज वैकेंसी रिलीज़ की है ASSISTANT के लिए, और जहां कोई वैकेंसीज नहीं आ रही थी और बहुत सारे बच्चे परेशान थे, वहां आज बिहार कोऑपरेटिव बैंक ने ASSISTANT के लिए वैकेंसी रिलीज़ की है। और इससे पहले 2019 में भी बिहार कोऑपरेटिव बैंक के ASSISTANT और असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी आई थी, तो आज ASSISTANT की वैकेंसी रिलीज़ की गई है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि notification पे बात करेंगे, exam date क्या है, नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या है, और ये फ्रेश requirement है जो आज ही रिलीज़ की गई है। और तो इस पे बात करते हैं कि क्या-क्या एग्ज़ाम डेट्स हैं, क्या एज क्राइटेरिया है, और एज के रिगार्डिंग बहुत अच्छी न्यूज़ है इसमें। और तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसके सारे डिटेल्स देखते हैं। जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, the Bihar state cooperative bank limited, Ashok Rajpath, Patna. तो ये डेट जो है 3 मार्च, notification तो 3 मार्च, 3 फरवरी डेट 2021 को है, और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ डेट दिया गया है, बट यहाँ की जो रजिस्ट्रेशन है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन जो है 9 मार्च यानी कि आज से 26 मार्च तक चलेगी registration Bihar state cooperative bank के फॉर्म के रिगार्डिंग। और ये जो एडवर्टाइजमेंट है फॉर ASSISTANT यानी कि clerk के लिए है, टोटल 200 पोस्ट के लिए ये रिलीज़ की गई है पूरे बिहार में। और इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है आज से स्टार्ट होगी, 26 मार्च तक लास्ट डेट है। पेमेंट भी 26 मार्च तक आप लोग दे सकते हैं। और ऑनलाइन एग्जाम डेट्स की अगर मैं बात करूं तो ये टेंटेटिव है, ये अप्रैल के मंथ में आपके एग्जाम्स देखने को मिलेंगे, यानी कि हम लोगों के पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है और अप्रैल नेक्स्ट मंथ ही इसके एग्जाम्स आपके प्रीलिम्स के एग्जाम्स होंगे। और इसके exam pattern क्या है और इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो हम लोग अगर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो the Bihar state cooperative bank limited में टोटल वैकेंसीज 19 वैकेंसीज है, जिसमें कि जनरल के लिए 11, ईडब्ल्यूएस के लिए 2, एससी के लिए 0, एसटी के लिए 0, एमबीसी, बीसी, डब्ल्यूबीसी 3 1 2 करके आपके वैकेंसीज है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 19 है, जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और फिर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स, जिसमें कि पाटलिपुत्रा, गोपालगंज, सासाराम, भागलपुर, आरा, पूर्णिया, रोही, औरंगाबाद, रोहिका, सीतामढ़ी, ये सभी district central bank cooperative bank आते हैं। उसके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है one eighty eight one, sorry, one eighty one vacancies release की गई है। और इसके रिगार्डिंग आगे और भी डिटेल्स हम लोग देखते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। जिन लोगों का भी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट है या ग्रेजुएट से ऊपर है तो वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और जिनका और एक इंपॉर्टेंट क्या है, all candidates are compulsory required to furnish mobile number, email ID on online form which is mandatory. जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए और email ID, valid email ID होना चाहिए जिस पे आपसे वो कांटेक्ट कर सके। तो ये तो हर एग्जाम्स में मांगे ही जाते हैं। एग्जामिनेशन फ़ी की अगर मैं बात करूँ तो पाँच सौ पचास रुपये यानी कि five hundred fifty rupees S C, S T और पी एच डी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए है और seven hundred fifty rupees general O B C and E W S जितने भी आते हैं सबके लिए सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ इसके फ़ी रखे गए हैं। अगर मैं बात करूँ तो अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इस फॉर्म को डेफिनेटली भर सकते हैं और अगर आपका ग्रेजुएशन का रिजल्ट अगर आप लोगों का आ गया है नौ मार्च से पहले अगर आप लोगों का रिजल्ट आ गया है तो आप डेफिनेटली इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर मैं आपको दिखाऊं कि district centre Bihar cooperative bank में तो 19 वैकेंसीज है और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में अगर मैं बात करूँ तो बेतिया में टोटल वैकेंसीज छः वैकेंसीज है जिसके पे स्केल जो है ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से इकतीस हज़ार चार सौ सॉरी पाँच सौ चालीस इसका पे स्केल है। हर डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको पे स्केल में डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर भागलपुर की बात करूँ तो बहत्तर सौ से उन्नीस हज़ार तीन सौ इसका पे स्केल है। यहाँ पे अनरिवाइज लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पे रिवाइज नहीं किया गया, अनरिवाइज सब में। गोपालगंज में ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस तक, सासाराम बहत्तर सौ से उन्नीस हज़ार तीन सौ, आरा में ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस। ये पे स्केल की अगर मैं बात कर रहा हूँ। भागलपुर में total number of seats twenty six है, गोपालगंज में ट्वेंटी, सासाराम में ट्वेंटी, आरा में फोर्टी वन, औरंगाबाद में सेवन, नवादा में फोर्टीन। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं नवादा का जो पे स्केल है वो बासठ सौ से अठारह हज़ार तीन सौ तक है। पाटलिपुत्रा की अगर मैं बात करूँ तो 20 वैकेंसीज है टोटल और यहाँ का भी जो पे स्केल है ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस तक है। इसी तरह सीतामढ़ी में 10 सीट है और रोहिका में 12, पूर्णिया में 5, इसका पे स्केल बहत्तर सौ से उन्नीस हज़ार तीन सौ आपको दिख रहा होगा। कुछ एब्रीविएशंस दिए हुए हैं जो MBC most backward class, backward class, women women backward class, schedule caste, schedule tribe, economic weaker section और जनरल, ये सभी आप लोगों को पता ही होगा। ये सारी टोटल वैकेंसीज हो गई। अब मैं बात करूँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, as on one one twenty twenty one, अगर एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आप लोगों के पास ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए और एक बेसिक डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए जिसे डीसीए कहते हैं, इसकी ज़रूरत है। अगर आप एडीसीए किए हुए हैं तो और भी अच्छी बात है, आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एज सबसे इंपॉर्टेंट जो है इसमें एज की बात करूं, जिनका एज एक्सपायर कर रहा था कोरोना के कारण उनको बहुत लॉस हुआ एज में, तो इसके लिए मिनिमम एज 21 ईयर्स और मैक्सिमम एज 33 ईयर्स रखा गया, यानी कि जिनका भी जन्म दो एक उन्नीस सौ अट्ठासी से पहले नहीं, उसके बाद का है, वो भर सकते हैं। और एक एक दो हज़ार से पहले के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। और ये जनरल कैटेगरी के लिए, मतलब और जो एस सी एस टी आते हैं उसको तो रिलैक्सेशन फाइव ईयर्स का मिलता ही है। जनरल जो भी जनरल की अगर मैं बात करूँ तो वो ट्वेंटी वन ईयर से थर्टी थ्री ईयर्स तक वो फॉर्म इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर exam pattern की अगर मैं बात करूँ तो exam pattern जैसा कि हर बैंक के एग्जाम का पैटर्न होता है उसी तरह इसका भी एग्जाम पैटर्न होता है। और प्रीलिम्स की अगर मैं बात करूँ तो इंग्लिश तीस मार्क्स के होते हैं, ट्वेंटी मिनट्स दिए जाते हैं। <coughs> Sorry friends, reasoning thirty five marks के, thirty five questions, twenty minutes, maths thirty five marks, thirty five questions, twenty minutes. और ये एग्ज़ाम जो है पीटी बहुत इजी होता है, इसका जो क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो बहुत इजी लेवल होता है। तो आप डेफिनेटली इस फॉर्म को फिलअप करें। और मेंस की अगर मैं एग्ज़ाम की अगर मैं बात करूँ तो बिल्कुल ग्रामीण बैंक की तरह ही है ये। रीजनिंग आपको 40 questions, 40 marks, 35 minutes allot किए जाएंगे, जिसको आप बोथ मीडियम में इंग्लिश और हिंदी दोनों में देख सकते हो। Computer knowledge 40 marks, 40 questions, 20 minutes, general awareness 40 questions, 40 marks, 20 minutes. और इंग्लिश और हिंदी आप ऑप्शनल होगा, आप मेंस में या तो इंग्लिश लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो या हिंदी के पेपर आप दे सकते हो, हिंदी लैंग्वेज का आप एग्ज़ाम दे सकते हो इंग्लिश के बजाय। जिनका इंग्लिश वीक है वो डेफिनेटली उनके लिए बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो हिंदी ऑप्शनल ऑप्शन चुन के मेंस के एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए 35 मिनट्स दिए जाएंगे, 40 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और मैथ्स के लिए 40 क्वेश्चन, 40 मार्क्स, 35 मिनट्स। यानी कि आपको अगर मैं बात करूं तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 200 और मैक्सिमम मार्क्स 200 रहेंगे और ड्यूरेशन 150 मिनट्स दिया जाएगा और हर सेक्शन के लिए अलग-अलग टाइम अलॉट किए जाएंगे। तो ये एक जो बहुत बड़ी खुशखबरी थी वो आप लोगों के लिए मैं लेकर आया था आप लोगों के साथ शेयर करने। तो डेफिनेटली आप लोग बहुत अच्छे से मेहनत कीजिए। अब रेगुलर बेसिस पे जो एग्ज़ाम्स हैं, जो नोटिफिकेशंस हैं वो रिलीज़ होंगी। और अगर assistant के, बिहार कोऑपरेटिव बैंक में assistant के वैकेंसीज आई है तो assistant मैनेजर के भी आपको वैकेंसीज जल्द ही देखने को मिल सकती है। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी थी जो मैं आज आप लोगों के लिए लेके आया था। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और इसको शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, keep watching our videos friends और एंड ऑल the best. आप लोग इस फॉर्म को जरूर फिल करें।